चलिए आज बनाते हैं हेल्दी सा नाश्ता जो कि बस पाँच मिनट में बनके तैयार हो जाएगा और खाने में बहुत ही टेस्टी बनता है। तो आज हम जो नाश्ता बनाएंगे वो आलू से हेल्दी तरीके से बनाएंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आप फाइनल लुक देख सकते हैं कुछ इस तरह से है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, सबसे पहले आलू लेना है। तो आपको जितने बनाने हैं उस हिसाब से ले लीजिए। मैं एक ही पर्सन के लिए बना रही हूँ इसलिए मैंने सिर्फ एक आलू लिया है बड़े साइज़ का। उसे इस तरीके से हम जो है गोल गोल काट लेंगे। बहुत ज़्यादा मोटा ना रखिएगा, ना ही बहुत ज़्यादा पतला, मीडियम साइज़ में हम इसे काट लेंगे। तो बस आलू को अच्छे से काट लेना है हमें। उसके बाद में हम इसमें डालेंगे दो टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर। उसके बाद में इसमें जाएगा स्वाद अनुसार नमक। और अब हम इसमें डालते हैं थोड़ी काली मिर्च का पाउडर। आपके पास चिली फ्लेक्स है तो आप वो भी डाल सकते हैं, आ, वो भी डाल लीजिएगा। मेरे पास नहीं थे, ख़त्म हो गया चिली फ्लेक्स, तो इसलिए मैं नहीं डाल रही हूँ। अब यहाँ पे डालेंगे हम थोड़े से धनिया के पत्ते और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। थोड़े टाइम के बाद जो है ये पानी छोड़ देगा, जो नमक हमने डाला है ना, तो पानी छोड़ देगा, तो ये गीला हो जाएगा कुछ इस टाइप का, आप देख सकते हैं। तो बस चलिए अब हम नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे गैस पे रखा है मैंने तवा और तवे को जो है मैं थोड़ा सा जो है ब्रशिंग कर लूँगी ऑयल की। और एक चम्मच से भी कम ऑयल लगेगा। ये हम जो है बहुत ही कम तेल में ये टेस्टी सा नाश्ता बना के तैयार करेंगे। तो बस ब्रशिंग कर लेना है ऑयल की। उसके बाद में हम जो है ये आलू के जो स्लाइसेस इस तरीके से काटे हैं उससे एक के ऊपर एक रख के इस तरीके से हम सर्कल बना देंगे। और बाकी के जो आलू हैं उसे हम सेंटर में रखेंगे। तो फ्रेंड्स ये फॉरेन ब्रेकफास्ट है, हमारे इंडिया में तो इस तरीके से नहीं बनता है। मैंने एक रेसिपी देखी थी फॉरेनर की, तो उसमें इस तरीके से बनाया था, तो मैंने सोचा चलो बना के ट्राई करते हैं, देखते हैं किस तरीके से ये बनता है। तो बाकी जितने भी बचे थे आलू उसे भी मैंने सेंटर में डाल दिया और इसे डाल के हम जो है अच्छे से पकाएंगे, लेकिन स्लो आंच पे। गैस की फ्लेम को हाई नहीं करना है, स्लो आंच पे हम इसे पकाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इस तरीके से कुछ मैंने डाला। अब मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ चीज़। तो यहाँ पे चीज़ को अच्छे से ग्रेट करके हम डाल देंगे। आपके पास मोज़रेला चीज़ है तो आप वो डाल सकते हैं, स्लाइस है तो वो डाल सकते हैं, जो भी चीज़ है आपके पास वो डाल सकते हैं। लेकिन यहाँ पे देखिए मैंने बहुत कम जो है चीज़ डाला है, एक ही स्लाइस डाला है, आप चाहें तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। तो बस डाल के इसे हम ढक के इसे हमें पाँच मिनट पका लेना है स्लो गैस पे। तो पाँच मिनट के बाद देखिए ये हमारा टेस्टी सा नाश्ता जो है बनके तैयार हो गया है। बनाना भी बहुत आसान है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। तो चलिए इसे हम कट कर लेते हैं।
तो ये जो नाश्ता मैंने बनाया है तो ऊपर जो मैंने चीज़ लगाया है तो आप चाहें तो इसके ऊपर अंडा डाल के इसकी एक और एक आलू की लेयरिंग लगा के उसके ऊपर चीज़ भी आप लगा सकते हैं। तो ये ऑप्शन भी है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है हैवी, इसलिए मैंने सिर्फ एक लेयर लगाई है और उसी पे डायरेक्ट चीज़ डाल दिया है। तो यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से ये हमारा बन के तैयार हुआ है। बहुत ही टेस्टी बनता है फ्रेंड्स, एक बार आप ट्राई कीजिएगा। और यहाँ पे देखिए मेरे पास, अगर आपके पास चिली फ्लेक्स है तो आप डाल दीजिए। मैंने शुरू में कहा मेरे पास चिली फ्लेक्स नहीं है, मेरे पास ओरेगेनो है तो मैं वो डाल दे रही हूँ। और आपके पास चिली फ्लेक्स है तो आप वो भी डाल सकते हैं, तो इससे टेस्ट जो है थोड़ा बढ़ जाएगा। तो यहाँ पे हमारा सुपर डिलीशियस ब्रेकफास्ट तैयार है। रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।